हेलो दोस्तों, स्वागत है आज के मेरे इस वीडियो में। आज मैं लेकर आ गया हूं आपके लिए अर्धवार्षिक परीक्षा 2024-25 का पेपर, सामान्य हिंदी का पेपर। और ये पेपर आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कुछ इसी तरीके का पेपर आपके भी स्कूल में होने वाला है। तो ये पेपर आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके हर एक क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आपके पेपर में ये क्वेश्चन ज़रूर आएंगे, तो इनको आपको पढ़ना बहुत ही ज़रूरी है। तो इस तरीके से यहाँ पर किस तरीके से पेपर में क्वेश्चन पूछे गए हैं और आपको उनके कैसे आंसर या फिर उनके क्या आंसर हैं, ये आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है। तो ये पेपर आपके लिए पूरा ही इंपॉर्टेंट है, तो पूरा वीडियो एंड तक देखिएगा और वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि अगले वीडियो आपको मिलते रहे। तो यहाँ पर आपका क्वेश्चन पहला स्टार्ट होता है। यहाँ पर सरस्वती पत्रिका के संपादक हैं, तो सरस्वती पत्रिका के संपादक आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी जी हैं। फिर आपका नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, हिंदी की प्रथम कहानी किसे माना जाता है? तो हिंदी की प्रथम कहानी जो है आपकी इंदुमती को हिंदी की प्रथम कहानी माना जाता है। फिर आपका इसी तरीके से अगला क्वेश्चन गा नंबर है, भारतेंदु युग से पूर्व के लेखक हैं। भारतेंदु युग से पूर्व के लेखक जो आपके हैं, यहाँ पर इस तरीके से आप देखेंगे सदा सुखलाल, प्रेमचंद्र, प्रताप नारायण मिश्र, बालकृष्ण भट्ट। तो आपके हिंदी के प्रथम ये मतलब भारतेंदु युग से पूर्व के जो लेखक हैं वो सदा सुखलाल हैं। तो इस तरीके से इसका आपका राइट आंसर हो जाता है तीसरे का नंबर। तो इस तरीके से आपका सही हो जाता है। फिर अगला क्वेश्चन आपका है, तार सप्तक के संपादक हैं। तार सप्तक के संपादक कौन है ये आपको बताना है। तो अज्ञेय जी तार सप्तक के संपादक हैं। फिर आपका अगला क्वेश्चन है, भारत वर्षों उन्नति किसे कैसे हो सकती है, हिंदी गद्य की विधा है। तो भारत वर्षों उन्नति कैसे हो सकती है, ये किस विधा की रचना है वो आपसे पूछा गया है। तो यहाँ पर आपका इसका सही विकल्प हो जाएगा निबंध। निबंध विधा की रचना है ये, भारत वर्षों उन्नति कैसे हो सकती है। फिर आपका अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, हिंदी का प्रथम महाकाव्य, हिंदी का प्रथम महाकाव्य कौन सा है? तो हिंदी का प्रथम महाकाव्य जो है आपका पृथ्वीराज रासो है। और आपकी खड़ी बोली हिंदी का प्रथम महाकाव्य जो है वो प्रिय प्रवास है। तो इसका राइट आंसर आपका ये वाला हो जाता है, पृथ्वीराज रासो। हिंदी का प्रथम महाकाव्य कौन सा है? तो आपका पृथ्वीराज रासो है। फिर आपका नेक्स्ट क्वेश्चन इस तरीके से दिया गया है, कौन यहाँ पर आप देखेंगे कौन कृष्ण भक्ति शाखा का कवि है? तो कृष्ण भक्ति शाखा का कवि आपका सूरदास जी कृष्ण भक्ति शाखा के कवि हैं। फिर आपका अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, पृथ्वीराज रासो, पृथ्वीराज रासो महाकाव्य किसने लिखा है? तो पृथ्वीराज रासो आपके चंद बरदाई जी ने पृथ्वीराज रासो महाकाव्य की रचना की है। तो इस तरीके से आपका अगला क्वेश्चन है, कामायनी महाकाव्य के रचनाकार हैं। तो कामायनी महाकाव्य के रचनाकार पूछा गया है, तो आप जानते होंगे कामायनी महाकाव्य जयशंकर प्रसाद जी का है। कामायनी महाकाव्य जयशंकर प्रसाद जी का है। और अगला क्वेश्चन आपका इस तरीके से यहाँ पूछा गया, रीतिकाल के किस कवि ने वीर रस की रचना लिखी है? तो रीतिकाल के जो भूषण हैं वो उन्होंने वीर रस में रचनाएं लिखी हैं। फिर आपका अगला क्वेश्चन नेक्स्ट पेज पे यहाँ पर दिया गया है पेपर में, तो मैं दिखा रहा हूँ अभी। ये आपका अगला क्वेश्चन स्टार्ट हो जाता है यहाँ से। ये इस तरीके से यहाँ पर आपका थर्ड क्वेश्चन, निम्नलिखित अवतरणों को पढ़कर उन पर आधारित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो सब उन्नतियों का मूल धर्म, ये आपका गद्य खंड से जो पहला क्वेश्चन आपके गद्यांश से दिया गया है वो 10 नंबर का क्वेश्चन है। इस तरीके से आपका पहला गद्यांश दे दिया गया है और उस पर उससे रिलेटेड आपके ये जो 5 क्वेश्चन है वो इस तरीके से दिए गए हैं, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो इनसे रिलेटेड ये 5 क्वेश्चन है, ये बहुत ही ईजी हैं, ये आप गद्यांश से ही खोज कर निकाल सकते हैं। और यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन इसमें रहता है सेम रहता है, तो आपको सभी चैप्टर के लेखक और उसकी रचना का नाम आपको पता होना चाहिए कि ये जो आपका गद्यांश है उसके पाठ का नाम क्या था और उसके जो कवि या फिर लेखक हैं उनका नाम क्या है, वो आपको लिखना है। फिर रेखांकित अंश की व्याख्या, तो एक लाइन आपको रेखांकित की गई है उसकी आपको व्याख्या करना है। फिर अंग्रेजों की उन्नति तथा भारतीयों की अवनति का क्या कारण है, ये आपको पूछा गया है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये अक्सर आपके अर्धवार्षिक परीक्षा में क्वेश्चन पूछा जाता है और एनुअल में भी इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है इस तरीके के क्वेश्चन का पढ़ना। और फिर यहाँ पर आपका अगला क्वेश्चन दिया गया है उसी से रिलेटेड, वो आप कर सकते हैं या फिर ये वाला क्वेश्चन आप कर सकते हैं। फिर यहाँ पर इसी तरीके से जैसे वो गद्य खंड से थे तो यहाँ पर आपके पद्यांश दिए गए हैं पद्य खंड से, तो यहाँ पर निम्नलिखित पद्यांशों को पढ़कर उन पर आधारित प्रश्नों के उत्तर देना है। ये भी आपके 10 नंबर का क्वेश्चन है। 5 क्वेश्चन है 2-2 नंबर के, तो 10 नंबर का क्वेश्चन है। इसमें भी इसी तरीके से पाठ का नाम और कवि का नाम लिखना होता है सबसे पहला क्वेश्चन। और फिर रेखांकित अंश की व्याख्या, जो आपका सब अंधियारा मिट गया जब दीपक देखा माही, तो इसका आपको व्याख्या लिखनी है। तो बहुत ही ईजी है ये वाला जो आपका पद्यांश दिया गया, अक्सर पूछा जाता है एग्जाम में। तो ऐसे आपको जो जिससे भी पद्यांश है इनको रिवीजन करना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि पेपर के समय ही आप वीडियो देख रहे होंगे, अक्सर यही चांस रहता है। तो इस तरीके से आपके क्वेश्चन पूछे गए हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सभी का हल आप करके ही जाएंगे पेपर देने। तो इस तरीके से आपका अगला क्वेश्चन दिया गया है इसी पद्यांश से। तो यहाँ पर अगर आपको ये वाला पहला वाला क्वेश्चन नहीं आ रहा है तो और में अथवा में यहाँ पर आपका अगला क्वेश्चन दे दिया गया है, वो आप कर सकते हैं। इसमें भी सेम नंबर है, इनमें से कोई एक ही आपको करना होता है, दोनों नहीं करने होते हैं। तो इस तरीके का आपका अगला क्वेश्चन है। पांचवा नंबर क्वेश्चन यहाँ पर स्टार्ट हो जाता है। इसमें आपका क्वेश्चन पूछा गया है, निम्नलिखित लेखकों को में से किसी एक साहित्यिक परिचय देते हुए उनकी कृतियों पर प्रकाश डालिए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे कि यहाँ पर आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी, इनका अक्सर पूछा जाता है, सरदार पूर्ण सिंह, भारतेंदु हरिश्चंद्र। आपको इनमें से कोई तीन याद होने चाहिए, इन चारों में से कोई ना कोई आपका आ ही जाता है और वो आपके अर्धवार्षिक एनुअल सभी में काम आने वाला है। और इसी तरीके के आपके बोर्ड एग्जाम यानी कि 12th में भी इसी तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और लगभग यही लेखक या फिर कवि रहते हैं, तो इनका याद करना बहुत ही ज़रूरी है। फिर इस तरीके से आपका अगला क्वेश्चन दिया गया है, इसी तरीके से यहाँ पर वो क्या पहले आपका गद्य खंड से था, तो ये आपका पद्य खंड से दिया गया है इसी तरीके से। फिर यहाँ पर इसमें भी आपका कबीरदास, सूरदास, तुलसीदास, भूषण, तो ये पहले तीन जो कवि हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इनका जीवन परिचय और इनकी रचनाएं आपको एकदम से अच्छे से याद होना चाहिए। फिर यहाँ आपका अगला क्वेश्चन दिया गया है, बलिदान अथवा आकाशदीप कहानी का सारांश लिखिए। 5 नंबर का क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट। तो इसमें आपका बलिदान कहानी है, तो दो ही कहानियाँ हैं, तो इसमें से एक कहानी का तो आपको जो सारांश है वो याद ही होना चाहिए और उसका उद्देश्य भी पता होना चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फिर आपका आन का मान नाटक का उद्देश्य प्रकाश डालिए, इसका उद्देश्य अक्सर पूछा जाता है, तो उद्देश्य इसका आपको पता होना चाहिए। फिर आपका अगला क्वेश्चन इसी तरीके से यहाँ पर पूछा गया है संस्कृत खंड से। तो संस्कृत खंड में आपका पहला क्वेश्चन, निम्नलिखित अवतरणों को संदर्भ सहित उनका अनुवाद करना है। तो सबसे पहले आपको संदर्भ लिखना है इन जो अवतरण दिया गया है, और फिर इसका हिंदी में अनुवाद लिख देना है। आपका ये पूरा 7 नंबर जो है वो मिल जाएंगे। फिर इसी तरीके से ये इसमें दो आपको दिए रहते हैं संस्कृत खंड में अनुवाद करने के लिए, तो इनमें से कोई भी एक कर सकते हैं। फिर इसी तरीके से जैसे वो गद्य खंड से है, तो यहाँ पर भी संस्कृत में भी पद्य खंड से भी 7-7 दोनों का आता है, गद्य का भी 7 नंबर और पद्य का भी 7 नंबर आता है। फिर आपका अगला क्वेश्चन यहाँ पर इस तरीके से दिया गया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट सब क्वेश्चन है, तो सबका आपको आंसर पता होना चाहिए यहाँ पर। तो ये आपका 9वां क्वेश्चन है, निम्नलिखित मुहावरों और लोकोक्तियों में से किसी एक का अर्थ लिखते हुए वाक्य प्रयोग कीजिए। अंधे की लाठी होना, तो एकमात्र सहारा होना, और इसका आप वाक्य प्रयोग कर सकते हैं किसी भी तरीके से। फिर ईंट से ईंट बजाना, फिर आँख का तारा होना, अत्यंत प्रिय होना, एक पंथ दो काज, इस तरीके से ये मुहावरे हैं और इनका आप वाक्य प्रयोग बहुत ही अच्छे से आप कर सकते हैं। फिर यहाँ पर आपका अगला क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित व शब्दों का संधि विच्छेद के सही विकल्प को चयन करके लिखना है। तो हिमधन आलय होता है, हिमधन आलय, यहाँ पर हिमालय है तो हिमधन आलय हो जाएगा। तो यहाँ पर आपका पहला वाला ही विकल्प सही है, तो इस तरीके से आपका पहला वाला विकल्प सही हो जाता है। फिर आपका विद्याधन अर्थी, विद्यार्थी का जो आपका संधि विच्छेद होता है तो विद्याधन अर्थी, तो इस तरीके से यह वाला आपका आंसर सही हो जाता है, विद्याधन अर्थी। फिर आपका अगला क्वेश्चन दिया गया है, उपेंद्र का संधि विच्छेद। अक्सर इसी टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आपको इन क्वेश्चनों का आंसर एकदम एग्जैक्ट पता होना चाहिए। उपेंद्र का उपधन इंद्र हो जाएगा, इंद्र, उपधन इंद्र, तो इस तरीके से ये वाला आपका राइट विकल्प है। तो इस तरीके से आप इसको कर सकते हैं। फिर करुणा रस और वीर रस की परिभाषा उदाहरण बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हमेशा पूछा जाता है आपके 9 से लेकर उससे पहले भी चलते हैं और 9 से लेकर 12 तक तो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहते हैं, हमेशा इसी तरीके के पूछे जाते हैं। तो इनका आपको आंसर जो है अच्छे से रटा होना चाहिए, जैसे अनुप्रास अलंकार, उपमा अलंकार, दोहा, चौपाई, अक्सर यही छः पूछे जाते हैं। तो इनमें से मतलब छः पूरे आपको याद होने चाहिए, अथवा में आए चाहे जैसे आए, आपको ये 6 जरूरी है याद होना। फिर इंटरमीडिएट कॉलेज के प्रबंधक को लिपिक की रिक्त पद हेतु नियुक्ति लिपिक पद हेतु की नियुक्ति के लिए आवेदन पत्र लिखना है, तो 6 नंबर का मार्क्स होता है। ये आवेदन पत्र जो लिपिक पद हेतु या फिर किसी भी पद के हेतु आपको जो आवेदन पत्र है या फिर सफाई के लिए आवेदन पत्र, जैसे कि नीचे दिया गया क्षेत्र की नालियों और सड़कों की सफाई के होने के कारण शिकायती पत्र, ये आपको लिखना आना चाहिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हमेशा पूछा जाता है एक ना एक क्वेश्चन। तो ये 6 नंबर में हमेशा आता है। फिर लास्ट में आता है सबसे ज़्यादा नंबर का, ये इस तरीके से यहाँ पर क्या है आपका, ये आपका निबंध होता है। तो निबंध मेरा प्रिय कवि ये अधिकतर पूछा जाता है। पर्यावरण प्रदूषण और समस्या समाधान, शिक्षा में खेलकूद का स्थान, विज्ञान वरदान या अभिशाप, इस तरीके के क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये सभी आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और इसका आपको PDF चाहिए तो इस तरीके से ये ऐप पर मैं दिखा रहा था, तो ऐप पर ही ये PDF आपको प्रोवाइड हो जाता है। तो इसका लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन में मैं इस वीडियो की दे दे रहा हूँ, तो वहाँ से आप इसका PDF download कर सकते हैं। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।